अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली रहमान और आप देख रहे हैं Tutorials Town. आज की इस वीडियो में हम डिज़ाइन के कुछ प्रिंसिपल्स को सीखेंगे, समझेंगे, हम थोड़ा इंटरफेस को देखेंगे, कुछ डिज़ाइंस के हम आइडियाज़ देखेंगे और जो भी डिज़ाइन के प्रिंसिपल्स, इंटरफेस डिज़ाइन के प्रिंसिपल्स हैं उनको हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आपको मेरी न्यू आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और इन सब चीज़ों को देखते हैं। इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें क्लियर करूंगा। पहला जो आपके सामने अभी स्क्रीन आ रही है, golden rules of UI design. तो ये Golden rules हैं, मतलब इनके बगैर अगर आप कोई भी UI design बनाते हो तो वो एक डिज़ास्टर बनेगा। मतलब ये बहुत बेसिक से रूल्स हैं जो आपको लाजमी लाजमी जो है ना आपके यूआई में होने चाहिए। तो हम यहाँ से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, फिर आगे हम थोड़े से प्रिंसिपल्स पढ़ेंगे। So golden rules of UI design क्या है हमारे पास। सो, सबसे पहला जो हमारे पास Golden रूल का पहला रूल है वो है कंसिस्टेंट User interfaces. मतलब कि आपका जो भी User interface होगा वो बिल्कुल कंसिस्टेंट होना चाहिए। यानी उसमें ऐसा नहीं कि आपने एक स्क्रीन में मेन्यू कहीं और रखा है, आपने लोगो कहीं और लगाया है और दूसरे स्क्रीन में आपने मेन्यू और नेविगेशंस कहीं और लगा दी। यहाँ आपके सामने दो एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए हैं। इसमें एक एग्जाम्पल में जो कि पहली आपको लेफ्ट साइड पे नज़र आ रही है, उसमें अगर आप देखो तो पेज वन, पेज टू और पेज थ्रू थ्री में जो है वो पेज थ्री में आपके पास कंसिस्टेंटली डिज़ाइन चल रहा है। आपके मेन्यू की नैव बार जो है वो एक ही जगह पर है, लोगोज जो हैं वो एक ही जगह पे होंगे। लेकिन आप दूसरी कैटेगरी में अगर दूसरा जो डिज़ाइन है जो कि गलत बना हुआ है, क्रॉस जिस पे लगा हुआ है, उसमें अगर आप देखो तो पेज वन, पेज टू और पेज थ्री में जो है वो आपकी चीज़ें आगे पीछे हुई हुई हैं। यानी एक ही ऐप का डिज़ाइन है या एक ही वेबसाइट का डिज़ाइन है और उसमें नेविगेशन की जगह हर एक पेज पर अलग अलग कर दी गई है, लोगों की जगह अलग अलग कर दी गई है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये एक बिल्कुल बेसिक सा प्रिंसिपल है, एक बेसिक सा रूल है कि जिसमें आपका जो डिज़ाइन है, आपकी हर एक स्क्रीन जो है वो कंसिस्टेंट होनी चाहिए। सेकंड हमारे पास आ, आपका जो Golden रूल है वो है allow users to navigate easily via shortcuts. मतलब कि आपकी जो वेबसाइट है वो ईजिली जो है वो आपके ना कॉपी, मतलब ईजिली जो है वो आपके shortcut से चल जानी चाहिए। नॉर्मली आप जो सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो उसमें जो जैसे लाइक यहाँ पे मैंने एग्जांपल दी हुई है वो कंट्रोल सी और कंट्रोल we की, यानी आप कोई चीज़ कहीं से कॉपी कर रहे हो और कहीं पे आपको पेस्ट करनी है तो उस वेबसाइट में ये फीचर्स काम करने चाहिए। मतलब ये चीज़ आपको बंद नहीं करनी है। बहुत सारी स्क्रिप्ट्स होती हैं जो बंद कर देती हैं, लेकिन आपको अगर अपनी अपने UI design को बहुत अच्छा बनाना है तो वो आप कर सकते हो। लाइक आपका टैब की एक की होती है कंप्यूटर में, आपके कीबोर्ड में, तो टैब की की से होता है आपने कोई फॉर्म लगाया तो फॉर्म पे आप एक फील्ड से दूसरी फील्ड में टैब से जा सकते हो या आप नीचे जो हेडिंग्स हैं उन पे भी एक्सेस कर सकते हो। तो ये बेसिक सी चीज़ है। या सेकंड कि आपका जो यूज़र है वो यानी अप एरो, डाउन एरो, इससे भी वेबसाइट्स आप ऑपरेट करते हो, एप्लीकेशन यूज़, एप्लीकेशंस तो जो है मोबाइल फ़ोन में क्योंकि हम shortcut यूज़ नहीं करते, उसमें हम टैप यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर इस वाले प्रिंसिपल को आपने देखना है अपने वेब में। तो वेब में आपके पास जो है वो आपके shortcuts यूज़ कर सकते हो आप, टैब की की होती है, स्पेस बार होता है, पेज अप पेज डाउन होता है, तो वो सब फीचर्स काम करने चाहिए। ये चीज़ आपको बंद नहीं करनी है। और जब भी आप Usability टेस्ट करोगे तो ये चीज़ें भी आपको देखनी पड़ेंगी कि आप जो है वो आपकी जो वेबसाइट है वो सही से कीबोर्ड के साथ बिहेव कर रही है या नहीं कर रही। बहुत बेसिक सा प्रिंसिपल है, अगर आप इसको मिस कर देते हो तो आप जो है आपकी जो वेबसाइट है वो यूज़र फ्रेंडली नहीं होगी। थर्ड हमारे पास है कि आपको प्रोवाइड इंफॉर्मेटिव फीडबैक, यानी आपका जो यूज़र है उसको आपने एक बहुत अच्छे से जो है ना अपनी स्क्रीन पे ही फीडबैक देना है। फीडबैक मतलब कि जैसे इस वाली एग्जांपल में आप देख रहे हो कि यहाँ पर जो मेरे पास पासवर्ड वाली फील है, आप इस दोनों फॉर्म्स में आप पासवर्ड वाली फील्ड में अगर आप देखो तो यहाँ साइड में एक ब्लू कलर के डॉट्स आपको नजर आ रहे हैं, जो आ, उसका जो भी पासवर्ड है वो स्ट्रॉन्ग फीचर्स बता रहा है। कुछ वेबसाइट्स होती हैं जैसे लाइक आप गूगल पे अकाउंट बनाते हो तो वो उसने आपको क्राइटेरिया दिया हुआ होता है कि आप जो है वो एक जो सिंबल है वो आप यूज़ करोगे, कैपिटल और स्मॉल लेटर्स होने चाहिए और नंबर्स होने चाहिए, तो आपका पासवर्ड स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। तो इस तरह से ये वाली जो चीज़ होती है ये यू एक्स राइटिंग कहलाती है, अगर वो टेक्स्ट की फॉर्म में लिखी हुई है तो। इस पर भी इंशाल्लाह मैं आगे वीडियो बनाऊंगा। बट यहाँ पर क्या है कि आपके यूआई में ही देखें आप तो एक लाइक आपको एक रेंज बार दे सकते हो, या आप कोई मतलब कि जब तक पासवर्ड स्ट्रॉन्ग नहीं हो जाता वो जो आपकी फील्ड है वो रेड रहे, और जैसे ही स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हो जाता है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड वो एक क्राइटेरिया से बनता है, वो क्राइटेरिया फिर जो बैक एंड डेवलपर्स होते हैं वो लगा रहे होते हैं। तो यहाँ पर आपको यूआई में आपको ऐसा होना चाहिए आपका वेब का यू या ऐप का यूआई कि जब तक जो है ना पासवर्ड जो है वो स्ट्रॉन्ग नहीं होता तब तक वो या तो एक्सेप्ट नहीं करता या फील्ड का कलर चेंज रहा, कुछ भी आप मतलब दिखा सकते हो इस एग्जाम्पल में। जैसे डॉट्स दिए हुए हैं, तीन सॉरी चार डॉट्स हैं, तो इस तरह से जो है वो आपका जो पासवर्ड की स्ट्रेंथ होगी वो पता रहती है। तो इस तरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जैसे आपके पास फॉर्म में ही की ही अगर हम बात करें तो स्टैरिक लगाया होता है, स्टार लगा होता है, कोई फील्ड रेड हो जाती है जब आप फॉर्म फिल करते हो, और रिक्वायर्ड फील्ड होती है वो अगर आपने फिल नहीं किया तो वो रेड हो जाती है। तो ऐसी बहुत सारे ना, मतलब आपको ऐसा नहीं होना चाहिए कि यूज़र को पता ही नहीं है कि भाई फॉर्म फिल क्यों नहीं हो रहा या वेबसाइट नीचे क्यों नहीं जा रही या ऊपर क्यों नहीं जा रही, आपको यूज़र को गाइड करना है। तो ये एक यूआई का बहुत बेसिक सा तीसरा प्रिंसिपल, तीन, तीसरा रूल है जो कि एक आपके वेब पेज को अच्छा बनाएगा या ऐप की स्क्रीन को अच्छा बनाएगा। चौथा रूल आपके पास यहाँ पर मौजूद है, design dialog when process is done. सही, यानी आपको एक ऐसा डायलॉग बनाना है कि यूज़र अगर कोई काम कर रहा है, कोई फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, तो उसको जो है ना उस वो उसके परफॉर्म होने का पता चलना चाहिए। मतलब कि कोई आपकी वेबसाइट पे आके शॉपिंग करता है और वो चीज़ ख़रीद लेता है या पेमेंट कर देता है, पेमेंट डन हो जाती है, तो उसको एक थैंक यू स्क्रीन नज़र आनी चाहिए कि हाँ भाई मेरी जो पेमेंट है वो इस ऐप को मिल गई। बहुत सारी ऐप्स ऐसी होती हैं या बहुत सारे जो वेबसाइट्स होते हैं वो ऐसे होते हैं कि बस पेमेंट हो गई तो डन हो गया, वो ईमेल कर रहे होते हैं, तो ईमेल जो है वो बहुत थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन इसमें जो है ना एक हैप्पीनेस वाला फीचर आता है कि हाँ मैंने इतनी मेहनत करके एक चीज़ ख़रीदी है, इतने सारे फॉर्म फिल किए हैं, ढूंढा है उसको। तो यहाँ पर सामने आप जो है ना वो एक थैंक यू स्क्रीन दिखा देते हो, तो यूज़र के माइंड में एक सेटिस्फेक्शन आ जाती है कि हाँ मैंने जो वो फंक्शन परफॉर्म किया है इस वेबसाइट पे, लाइक कोई अकाउंट बनाया, साइन अप किया है, उस पर आप थैंक यू की स्क्रीन दे सकते हो या कंप्लीट होने की कोई स्क्रीन दे सकते हो। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो यहाँ पर ये चौथा रूल आपके पास है कि डिज़ाइन करना है आपको एक डायलॉग जब कोई भी प्रोसेस डन हो जाए। नेक्स्ट हमारे पास जो रूल है वो है prevent errors as much as possible. ठीक है, तो इसमें क्या है कि आपके यूज़र को ना ये आपके यूज़र के बहुत सारे पेन पॉइंट्स होते हैं, ये उसको सॉल्व करता है अगर आपने अपनी यूज़र के इंटरफेस में बहुत सारे एरर छोड़ दिए। जैसे यहाँ पे दो स्क्रीन्स की अगेन मैंने एग्जांपल दी हुई, एक सही है और एक गलत है। तो सही वाली में क्या है कि यहाँ पर ये कह रहा है कि अपडेट फ़ोन नंबर, तो अब फ़ोन नंबर में जो सही वाली स्क्रीन है उसमें नंबर वाले ही कीबोर्ड ओपन होना चाहिए, जो कीपैड है वो नंबर्स वाला ही आपको कीबोर्ड नज़र आ रहा है। लेकिन गलत तब होता जब इसमें जो वो लिखना नंबर है, लेकिन यहाँ पर आपके पास अल्फ़ाबेट्स वाला जो है वो, ये एक बहुत बेसिक सी चीज़ मैंने ये एग्जाम्पल दी है ताकि आपको समझ आए। कुछ ऐप्स में आप देखते हो कि नंबर मांगना होता है लेकिन वो अल्फ़ाबेट्स वाले दे देते हैं, और कुछ ऐप्स में आप देखते हो कि वो प्रोफेशनल डिज़ाइन हुई हुई होती है, प्रोफेशनली बनाई हुई होती है, तो उसमें आपके पास नंबर्स वाला ही कीबोर्ड ओपन होता है जो कि सही है। तो अब इसमें भी मतलब जो इंग्लिश इंग्लिश वाला जो आप कीबोर्ड नजर आ रहा है उसमें भी आप नंबर लिख सकते हो, लेकिन उसमें आपका एक पेन पॉइंट है कि आपको नीचे जाके यहाँ पर वन टू थ्री वाले बटन पे क्लिक करना पड़ेगा, देन फिर आपका कीबोर्ड कन्वर्ट होगा और फिर आपको उसमें नंबर्स डालने पड़ेंगे। तो आप कोशिश ये करते हो कि कम से कम जो है ना यूज़र को काम करना पड़े, आपकी यूज़र की जो जर्नी है वो छोटी से छोटी होनी चाहिए। यानी अगर एक प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हो तो उसको नॉर्मली तीन से चार क्लिक्स में वो ख़रीद लेना चाहिए कोई भी प्रोडक्ट। अगर आप क्लिक्स बढ़ाओगे, आप जैसे उसको कहते हो भाई नहीं ये ये इन्फॉर्मेशन भी दो, ये भी दो, ये भी चेंज करो, तो उसके पेन पॉइंट बढ़ जाते हैं और वो फिर आपकी वेबसाइट से जो है ना वो लीड जनरेट करना पसंद नहीं करेगा। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। सो ये भी हमारा एक Golden rules है। नेक्स्ट हमारे पास Golden rules एक और आता है जो कि है allow users to reverse their action easily. मतलब कि आपको यूज़र ने कोई कोई फॉर्म आपने फिल करवाया है या आप कोई एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन है या जो भी है, तो आपको यूज़र को ना इतनी आज़ादी देनी है कि वो किसी भी किसी भी सिचुएशन में या किसी भी पॉइंट पे पीछे जा सके, यानी बैक पे जा सके। या मैंने एग्जांपल जो आपको दी है वो आप देख रहे होगे कि मैंने यहाँ पर जो है वो बहुत सारे चीज़ें फिल करके, मतलब बहुत सारे फॉर्म फिल करके यूज़र यहाँ तक आया, और यहाँ पे नेक्स्ट और प्रीवियस का भी ऑप्शन है कि अगर वो बैक करके कोई चीज़ चेंज करना चाहे, लाइक आप कोई पिज़्ज़ा ऑर्डर कर रहे हो, उस पिज़्ज़ा में आपने कोई चीज़ ज़्यादा या कम ऐड कर दी, तो आप बैक जाके उस ऐप में जो है वो कोई चीज़ें कम या ज़्यादा कर सकते हो। ऐसा नहीं हो कि आपको पहले उस चीज़ को कार्ट से ही पूरा डिलीट करना है और फिर जाके उसको सर्च करना है और फिर यहाँ आके आपको जो है वो एडजस्ट करना है, यानी दोबारा से उस सारे जो जो भी आपने चार पांच फॉर्म फिल करके आए थे वो दोबारा फिल करने पड़े। तो ये नहीं होना चाहिए, आपको यूज़र को इतनी इंडिपेंडेंस देनी है, इतनी आज़ादी आपको यूज़र को देनी है कि वो जो है वो अपना जो भी फंक्शन है वो कभी भी रिवर्स कर सके, पीछे जा सके। तो ये भी हमारा एक गोल्डन प्रिंसिपल, Golden rules है हमारे पास यहाँ पे एक और। नेक्स्ट हमारे पास जो Golden rules है वो है support internal locus of control. Internal locus of control का मतलब ये होता है कि आपके अंदर की जो चीज़ें होती है ना, आपके अंदर की जो खासियत होती है, तो आपके यूआई के अंदर की भी एक खासियत होती है कि आप जैसे जैसे ये डायलॉग बॉक्स, बहुत मशहूर सा डायलॉग बॉक्स मैंने लिया है, ये आ, आ, किसी एक्सेल की वर्कबुक का है। आ, तो उसमें क्या हो रहा है कि जब आप कोई भी सॉफ्टवेयर, आप एडोबी के सॉफ्टवेयर हो या कोई भी सॉफ्टवेयर हो, आप उसको अब जो मॉडर्न सॉफ्टवेयर आ रहे हैं उसमें कोशिश ये की जाती है कि जो आपके काम है ना वो फ़ौरन फ़ौरन सेव हो जाता है। लेकिन पुराने सॉफ्टवेयर जो होते हैं उसमें क्या होता है, आप अचानक अगर सॉफ्टवेयर बंद कर रहे हो या किसी वजह से बंद हो जाता है तो आपसे पूछता था सेव करना है या सेव नहीं करना है या कैंसिल करना है, आपने गलती से ऑप्शन क्लिक कर दिया है। तो ये आपका क्या है, ये इंटरनल आपका यूआई आपको खुद बताता है कि भाई आप मुझे बंद कर रहे हो और आपने ये चीज़ सेव नहीं की। तो ये वाला फीचर भी आपको अपने यूआई में रखना चाहिए। जैसे आपके पास होता है कभी कभी कोई वेबसाइट बना रहे होते हैं, कोई चेंजेस आपने की, जैसे आप फेसबुक पे कोई पिक्चर अपलोड कर रहे हो और आप उसको रिफ़्रेश करना चाहते हो पेज को, तो फेसबुक आपसे पूछता है कि भाई ये डिस्कार्ड करनी है पोस्ट या फिर जो है ना आपको गलती से आपने बैक कर दिया है या रिफ़्रेश कर दिया, आप इसको कैंसिल करना चाहते हो फंक्शन को। तो ये वाली जो चीज़ होती है वो आपकी इंटरनल लोकस ऑफ कंट्रोल कहलाती है। अगर आ, कोई ऐसी ऐप हो जिसमें यूज़र ने रिफ़्रेश कर दिया तो और जितनी डिटेल डाली हुई थी गलती से रिफ़्रेश कर दिया था और जितनी डिटेल्स डाली हुई थी वो सब चली जाएगी, तो एक बहुत ज़्यादा एक बहुत बड़ा पेन पॉइंट होता है आपके यूज़र का। तो ये चीज़ भी आपको अपने यू आई you x में जो है वो सामने रखनी है कि आपका जो यू आपका जो यू आई है वो यूज़र को खुद बताए कि भाई आपसे ये गलती हो रही है, क्या आप जानबूझ के कर रहे हो या फिर जो है वो आप नहीं चाहते कि ये हो। नेक्स्ट हमारे पास जो Golden rules है वो है कि आपको अपनी जो मेमोरी का लोड है ना वो कम से कम रखना है। ये एक बहुत, ये सबसे बड़ा Golden rules है। देखिए हर एक वेबसाइट का या हर एक ऐप का ना एक स्ट्रीकिंग टाइम होता है, यानी आपकी जो वेबसाइट होती है नॉर्मली वो पंद्रह से पच्चीस सेकंड के अंदर ओपन हो जानी चाहिए। अगर वो ओपन नहीं हो रही तो इसका मतलब वो आपने वेबसाइट नहीं बनाई, वो आपने जो है वो एक अजीब सी कोई चीज़ बना दी है, चाहे वो कितनी भी अच्छी है, कितनी भी एनिमेटेड है, कितनी भी इंटरेक्टिव है, लेकिन अगर वो टाइम बहुत ज़्यादा ले रही है तो इसका मतलब कि वो जो है ना यूज़र को तंग कर रही है। भाई आप किसी के घर पे जाओ और अगर आपने एक बार बैल बजाई, दूसरी बार बैल बजाई, तीसरी बार बैल बजाई, कोई गेट नहीं खोल रहा, तो आपको मतलब गुस्सा आता है कि भाई क्यों नहीं खोल रहा। अगर सब घर में फिर भी जो है वो गेट नहीं खोला, वो घर अंदर से कितना भी अच्छा बना हुआ हो, सही, आपको उसको मैटर नहीं करता, आपको उसके घर के अंदर टाइम पे जाना है, मतलब आपको ज़्यादा वेट नहीं करना है बाहर। तो सेम यही आपकी वेबसाइट के बारे में होता है। वेबसाइट भी आपकी किसी ब्रांड की वेबसाइट होती है, किसी कंपनी की वेबसाइट होती है, आप वहाँ कुछ पढ़ने जाते हो, आप कुछ वहाँ ख़रीदने जाते हो, तो अगर वही ओपन होने में टाइम लगाएगी तो जो यूज़र होता है ना, ये भी उसका एक पेन पॉइंट है कि उसको इंतज़ार करना पड़ रहा है। सही है। अब कोई बंदा बोले भाई मैंने इतना अच्छा वाला इंटरनेट लगाया फिर भी ये वेबसाइट इतना देर से ओपन हो रही है, तो फिर फ़ायदा नहीं है इतने अच्छे इंटरनेट लगवाने का। तो ये चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं और ये जो है वो यूआई पे भी तो डिपेंड करता है। आप ये कह सकते हो एक तरह से यूआई पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन एक तरह से करता भी है, क्योंकि जो है वो आपकी यूआई में जो मेमोरी लोड होता है ना वो सबसे ज़्यादा ले रही, ले रही होती है आपका जो मीडिया होता है। मीडिया मतलब कि आपकी जो इमेजेस हैं या आपकी जो वीडियोस हैं या आपकी जो एनिमेशंस हैं। अब एनिमेशंस जो है वो कोडिंग से होने लगी हैं बहुत सारी एनिमेशंस, तो उसका टाइम जो भी चीज़ कोड से होगी वो टाइम थोड़ा मिनिमाइज़ कर देती है और मेमोरी को कम कर देती है। और लेकिन जो आपकी मीडिया है, जो पिक्चर्स हैं या आपकी वीडियोस हैं, वो आपकी मेमोरी लोड को, आपकी वेबसाइट के मेमोरी को बहुत ज़्यादा बढ़ा रही होती है। क्योंकि ना आ, यहाँ पर एक छोटी सी मैं चीज़ बता दूँ आपको, जो भी आपकी वेबसाइट्स होती हैं, आपने देखा होगा वेबसाइट से पहले लिखा होता है, कोई भी वेबसाइट आप ओपन करते हो तो उसके उससे पहले लिखा होता है एच टी टी पी एस, यानी हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, और एस भी लिखा होता है, एस फॉर सिक्योर। तो ये जो ये एक ऐसा ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल सिस्टम है कि जो भी वेबसाइट होती है ना, जो भी आप रिक्वेस्ट भेजते हो इंटरनेट पे, तो आपकी वेबसाइट पहले आपके कंप्यूटर में डाउनलोड होती है। तो अगर बड़ी बड़ी इमेजेस और बड़ी बड़ी वीडियोस लगी होंगी तो वो सारी चीज़ें आपकी, आपके कंप्यूटर में आपके ब्राउज़र को डाउनलोड करनी पड़ेगी, जिसको आप कैशे बोलते हो, वो कैशे में डाउनलोड करनी पड़ेगी उसको। तो वो जितनी छोटी होगी उतनी जल्दी डाउनलोड हो जाएगी। आप सबको पता होगा कि अगर एक फाइल एक जी बी की है तो वो ज़्यादा टाइम लगाएगी, और अगर एक एम बी की है तो वो जल्दी से डाउनलोड हो जाएगी वन जी बी वाले के मुकाबले में। ये मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उतनी बड़ी फाइल वेबसाइट में होती नहीं है। तो इसमें ही होता है कि वो जल्दी लोड हो जाती है। अब बहुत सारी वेबसाइट इस तरह की आ गई हैं, रिएक्ट बेस्ड जो वेबसाइट्स हैं वो आ, कम टाइम में लगाती हैं क्योंकि उसमें वर्चुअल डोम्स वगैरह आ गए हैं। तो ये चीज़ें जो है ना वो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं आपके UI design में। तो ये आपके पास जो है वो कुछ Golden rules हैं जिनको फॉलो करते हुए आप अपने वेब्स अपनी जो यूआई है उसको बेहतरीन से बेहतरीन बना सकते हो। सही, सिर्फ दिखना ही काफ़ी नहीं होता, उसके फीचर्स भी सही से काम कर लेने चाहिए, आ, वो यूज़र को समझ आनी चाहिए, यूज़र फ्रेंडली होनी चाहिए। तो ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। नेक्स्ट इस वीडियो का जो सेकंड पार्ट है उसमें मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपकी जो UI design है उसके कुछ की प्रिंसिपल्स हैं। वैसे तो बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं, आ, लेकिन इसमें कुछ की प्रिंसिपल्स हैं जो हमने लिए हैं।
तो मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको बताता हूँ। अच्छा, Golden rules में क्या था, वो बिल्कुल बेसिक से और रूल्स थे जो कि आपके यूआई में होने चाहिए, जिससे आपकी वेबसाइट को यूज़र फ्रेंडली बनता है, बनती है आपकी वेबसाइट। और ये की प्रिंसिपल जो हैं ये आपके डिज़ाइन से, स्ट्रक्चर से रिलेटेड होंगे। तो सबसे पहला जो आपका की प्रिंसिपल है UI design का, वो है क्लियरिटी। आपके UI design में क्लियरिटी होनी चाहिए। यहाँ मैंने एक वेबसाइट का रेफरेंस लिया है क्लिकी का, तो इसमें आप देखें क्लियरिटी है आपके सामने, बहुत शशके आपको वेबसाइट में नज़र नहीं आ रहे हैं, बस सिंपल आपके सामने तस्वीरें लगी हुई हैं, आपके सामने पिक्चर से आपको गाइड किया जा रहा है, लोगो है ऊपर, मेन्यूज हैं, नेविगेशंस हैं, साइड में आप देख रहे होगे कि इसमें कार्ट आपको नज़र आ रही है, विश लिस्ट नज़र आ रही है। तो बहुत बेसिक सा डिज़ाइन है लेकिन क्लियरिटी है, सही है। इन्होंने ये नहीं सोचा कि भाई हम तो फैशन ब्रांड है तो हम ये भी डाल देते हैं, इसमें ऐसे लाइंस भी डाल देते हैं, शेप्स भी डाल देते हैं, थ्री डी कैरेक्टर्स भी डाल देते हैं। तो ऐसा नहीं, आपका मकसद है दिखाना, अपने यूज़र को सही से गाइड करना। तो एक क्लैरिटी होनी चाहिए आपकी वेबसाइट में। ये वेबसाइट का एक पार्ट है और भी आप इस वेबसाइट को जाके विजिट करेंगे तो बहुत अच्छी सिंपल सोबर सी वेबसाइट है और जो है वो बहुत अच्छा इनका UI design हुआ हुआ। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है सेकंड UI design का जो प्रिंसिपल है, की प्रिंसिपल, वो है फैमिलियरिटी। तो फैमिलियरिटी क्या है कि आपका जो यूज़र है ना वो बहुत सारी वेबसाइट्स विजिट करके आता है। यानी आप अगर ये सोच रहे हो कि आपका यूज़र सिर्फ ज़िंदगी में आपकी ही वेबसाइट यूज़ करता है या पूरे दिन में वो आपकी वेबसाइट पर बैठा रहता है, तो गलत है, सही। वो हज़ारों वेबसाइट विजिट करके आता है यूज़र। तो एक ना फैमिलियरिटी होनी चाहिए कि जो है वो उसको ये पता हो कि भाई जैसे दोनों आपके सामने मैंने दो इंटरफेस रखे हैं, ये पाकिस्तान की दो मशहूर वेबसाइट्स हैं, ई कॉमर्स बेस्ड वेबसाइट है। तो जो दराज में आप देख रहे हो उसमें भी आप देख रहे हो सर्च बार ऊपर है, कार्ट का ऑप्शन ऊपर है। दूसरी वाली वेबसाइट में डिज़ाइन थोड़ा डिफरेंट है, कलर स्कीम डिफरेंट है, बट उनको पता है कि अगर हमारी दराज को पता है कि अगर आई शॉपिंग पे कोई जा रहा होगा तो हमारा यूज़र आई शॉपिंग वाला भी हो सकता है, अमेजोन वाला भी हो सकता है, उसने कभी ना कभी अमेजोन में ओपन की होगी। या ये सब चीज़ें मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जब यूज़र पर्सोना बनाया जाता है तो यूज़र पर्सोना में जो है यूज़र पर्सोना की अगर आपने वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, या आप ये ऊपर ऑप्शन आ रहा है यहाँ जाके भी आप क्लिक कर सकते हो और बिना डिस्क्रिप्शन में भी आप जाके देख सकते हो। तो दराज को पता है कि जो है वो जो मेरा यूज़र आएगा वो इससे पहले भी दूसरी शॉपिंग वेबसाइट्स जो है वो यूज़ कर चुका होगा। तो आप ना यूनिकनेस के पीछे नहीं जाओगे, आपका ये जो यूज़र है वो हज़ारों लाखों यूज़र्स होंगे आपके, तो सब लोग जो है वो हर कोई बंदा यूनिकनेस के पीछे नहीं जाता, हर बंदे को अपना काम पूरा करना है, सही है। और वो उसको उसके बाद इतना टाइम नहीं कि वो चीज़ें ढूंढे कि यार इस वाली वेबसाइट ने सर्च बार कहाँ लगाया है, मतलब कोई आप गेम खेलने के लिए आपकी वेबसाइट पे यूज़र नहीं आ रहा है, अगर उसको उसके मतलब की चीज़ें सामने नहीं मिलेंगी तो वो आपकी वेबसाइट को बंद करेगा, अल्लाह हाफिज़ बोलेगा और फिर वो दूसरी वेबसाइट पे चला जाएगा। तो इसलिए आपकी वेबसाइट में फैमिलियरिटी होनी चाहिए। अब आजकल के दौर में, जिस दौर में मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो उसमें क्या है कि आजकल के दौर में वेबसाइट्स के जो बार्स होते हैं, हेडर होता है या टॉप बार होता है, वो ऊपर की तरफ होते हैं। आगे हो सकता है ज़माना आए उसमें बॉटम पे होने लगे या फुटर पे चले जाएँ, तो यूज़र, क्योंकि यूज़र का जो एक्सपीरियंस होता है वो वेरी करता है। बट आजकल के ज़माने में यह है कि यूज़र आएगा, ये ई कॉमर्स वेबसाइट है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि ई कॉमर्स वेबसाइट पे, तो वो सबसे पहले सर्च करेगा। वो भले ही यहाँ कैटेगरीज में भी जाना पसंद ना करे, उसको ऊपर लिखना है कि भाई मुझे जो है वो इस इस कंपनी के हेडफोन्स चाहिए, तो वो हेडफोन उसके सामने आ जाने चाहिए। सही है, अगर आपने सर्च बार दिया ही नहीं कि भाई नहीं सर्च नहीं करे, वो तो पूरी वेबसाइट पे घूमना चाहिए हमारे यहाँ कैटेगरी, हर एक कैटेगरी को सर्च करे, तो वो क्या करेगा, उसके लिए वेबसाइट बेकार है बिल्कुल, वो बंद करेगा आपकी वेबसाइट और जो है वो दूसरी वेबसाइट पे चला जाएगा। तो ये वाला, ये वाली गलती नहीं करनी है। ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है कि आपको दूसरी वेबसाइट्स को देख के अपनी वेबसाइट को बनाना है। सही, कॉम्पिटिटर हमेशा आपको फ़ायदा ही देता है। सही, आपके भले ही वो बिजनेस में आपका जो है वो अपोजिशन होती है, आपके अपोजिट होता है, बट आपकी समझ लो आधी रिसर्च वो आपको करके दे चुका होता है। तो आपको अपने कॉम्पिटिटर्स को, अपने जो, जो रेफरेंसेस होते हैं उनको भूलना नहीं है। आपका यूज़र जो है वो एलियन नहीं है, वो भी इंसान ही है, वो भी दुनिया में रहते हुए उसको अरसा गुजर चुका होगा, तो उसने बहुत सारी वेबसाइट्स देखी होंगी, बहुत सारे you eyes देखे होंगे। तो इसलिए आपको जो है वो अपनी वेबसाइट को थोड़ा फेमिलियर बनाना है दूसरी वेबसाइट्स के मुकाबले में। नेक्स्ट आपके पास जो की प्रिंसिपल है वो है यूज़र का कंट्रोल। आपको यूज़र को कंट्रोल देना है हर चीज़ में। जैसे ये दो पॉपअप्स आप देख रहे हो, एक में क्लोज करने का ऑप्शन है, दूसरे में क्लोज करने का ऑप्शन नहीं। तो जो क्लोज करने का ऑप्शन वाला है, भले वो दूसरे वाले में भी क्या होता है कि आप उस पॉपअप के बाहर कहीं भी क्लिक करोगे तो बंद हो जाएगा, लेकिन क्या है इस पहले वाले पॉपअप में जो आप देख रहे हो जिसमें क्लोज का आइकन मौजूद है, क्लोज का बटन मौजूद है, उसमें भी वैसा ही होगा कि अगर पॉपअप से बाहर कोई क्लिक करेगा तो भी बंद हो जाएगा। लेकिन उन्होंने एक अलग फीचर भी आपको दिया हुआ है कि अगर आप क्लोज पे क्लिक करोगे तो भी हो जाएगा। तो ये भी आपको माइंड में रखना है कि आपका हर एक यूज़र इतना फैमिलियर नहीं होगा। हमने प्रीवियस प्रिंसिपल में ये तो पढ़ा कि फैमिलियर होगा, लेकिन फिर आपको ये भी सोचना है कि वो इतना फैमिलियर नहीं होगा कि वो उसने हमेशा ही हर तरह की वेबसाइट बनाई हो। अब लाइक पॉपअप है, हर एक वेबसाइट पे, हर एक वेबसाइट पे नहीं आता, तो आपने अगर अपनी वेबसाइट पे लगाया इस तरह से पॉपअप, तो आपको ये भी ध्यान देना है कि उसको जो है ना यूज़र को गाइड भी करना है कि हाँ भाई ये बंद करना है आपको, यहाँ से बंद हो जाएगा, वरना वो परेशान ही रहेगा। अगर उसको पता नहीं है कि बाहर क्लिक करने से भी बंद हो जाता है तो वो क्या करेगा, वो आपकी इस वेबसाइट को अगेन बंद करेगा और जाके दूसरी वेबसाइट से जाके शॉपिंग कर लेगा। तो ये वाला यूज़र कंट्रोल भी आपको यूज़र को देना है। ये एक एग्जाम्पल है, और बहुत सारे यूज़र कंट्रोल्स होते हैं, लाइक आपके चेकआउट के वक्त अगर उसको पैसे प्राइसिंग ज़्यादा बन रही है तो उस उस वक्त भी आपको डिलीट का ऑप्शन देना है, उस वक्त क्वांटिटी का ऑप्शन देना है कि आप जो है वो बढ़ा सकते हो क्वांटिटी या कम कर सकते हो या प्रोडक्ट को डिलीट कर सकते हो अपनी कार्ट से। तो ये सारी जो है ना उसको यूज़र को कंट्रोल देना है। ऐसा नहीं है कि वो सारे ऑर्डर पहले उड़ाए, डिलीट ऑल का ही बस बटन हो, उसको पूरा डिलीट करे, फिर दोबारा जाके उसके छः छः चीज़ें पहले कार्ट में डाली थी, अब वो दोबारा आप चार चीज़ें जाके ढूंढें और डालें। तो आपको यूज़र को जितना अच्छा कंट्रोल आप दोगे आपका यूआई उतना ही परफेक्टली डिज़ाइन होगा। नेक्स्ट हमारे पास जो की प्रिंसिपल है वो हायरार्की। अच्छा, हायरार्की में बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। हायरार्की इज अबाउट लेवल्स, सही है। हायरार्की क्या होती है कि आपके ना ऑर्गेनाइज चीज़ें आप जो देखते हो वो आपके हायरार्की में आती हैं। जैसे अ, जैसे सबसे पहले कौन है, फिर उसके बाद कौन है, उसके बाद कौन है। जैसे हमारी फैमिलीज में होते हैं पहले दादा, फिर अब्बू, फिर भाई बहन, तो फिर उनके बच्चे, फिर उनके बच्चे। तो इस तरह से आपकी जो हायरार्की है ना वो यूज़र को गाइड करती है कि जो है वो पहले कहाँ जाना है, पहले क्या पढ़ना है, पहले क्या देखना है। आपने कभी भी वेबसाइट का जो स्लाइडर है वो नीचे नहीं देखा, वो हमेशा ऊपर होता है। और ऊपर क्यों होता है? क्योंकि उसमें जो अभी करंट जो भी वो चल रही होती है, ऑफर्स वगैरह चल रही होती हैं, कोई नई चीज़ लॉन्च हुई है तो वो पहले आती है, क्योंकि यूज़र आपकी वेबसाइट पे आएगा उसको वो स्लाइडर ज़रूरी ज़रूरी देखना है, क्योंकि उसकी स्क्रीन पे सामने नज़र ही वही आएगा, तो वहाँ पर आपका यूज़र आके रुकता है। तो यहाँ पर हायरार्की में ना कुछ मैंने कैटेगराइज किया हुआ है इसको। सबसे पहले कलर्स में कि एक एग्जाम्पल की मैंने एक, एक वेबसाइट की एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने ली हुई है। तो यहाँ पे इन, इन्होंने कलर देखे बिल्कुल सिंपल रखे हुए हैं, पढ़ने वाले को सब समझ आ रहा है, सब नज़र आ रहा है कि भाई क्या पढ़ना है मुझे और कौन सी पिक्चर को देखना है। सही, बहुत इन्होंने कंफ्यूजिंग नहीं किया हुआ कि वो जो ऐप की स्क्रीन बनी हुई है उसमें ब्लू कलर भी डाल दिया और बहुत सारे कलर अजीब अजीब से डाल दिए। तो ऐसे नहीं करना है, आपका कलर भी हायरार्की क्रिएट करता है। अब आप इस वेब पेज को अगर आपने अभी देखा तो आपको पता होगा कि सबसे पहले मुझे ओपन अ मोबाइल मनी और अकाउंट टुडे विद मोनेस, आपको ये सबसे पहले पढ़ना है, फिर उसकी सब टाइटल को पढ़ना है और डाउनलोड करनी है ऐप, तो आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये कलर्स के थ्रू उन्होंने किया हुआ है। आपके जो डाउनलोड के बटन हैं उस वो आप समझ गए हो कि ये बटन है क्योंकि उसके पीछे उन्होंने कलर दिया हुआ है। तो कलर्स बहुत ज़्यादा मैटर करता है आपकी हायरार्की के लिए। और भी चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट आपके पास होते हैं आपके साइजेस, यानी फॉन्ट के साइजेस हो सकते हैं आपके, जो भी कंटेंट के साइज हैं वो, और आपके फॉन्ट्स। सही है, फॉन्ट्स आपको ऐसे रखने हैं जो आपके यूजर को गाइड कर रहे हो कि भाई ये हेडिंग है, ये आपकी सब हेडिंग है, ये बटन है। बटन कैसे पता चला है? कलर से, जो इससे पहले वाली स्लाइड में मैंने अभी आपको बताया। तो ये सब चीज़ें आपकी हायरार्की क्रिएट कर रही होती हैं। हायरार्की की तीसरी या चौथी चीज़ ये है नेगेटिव स्पेस। नेगेटिव स्पेस ऐसी स्पेस होती है जो आपकी ना ब्रीथिंग स्पेस होती है, मतलब बहुत भरा भरा पेज या बहुत जंबल पेज नहीं लगना चाहिए कि बस अभी बाहर निकल के आ जाएंगे सारे टेक्स्ट और आपकी सारी पिक्चर। तो नेगेटिव स्पेस बहुत ज़्यादा मैटर करती है ताकि यूज़र को ना एक स्पेस मिले उसको देखने की, उसको एक प्लेसेंट प्लेजेंट डिज़ाइन लगना चाहिए, एक अच्छा डिज़ाइन लगना चाहिए जिसकी वजह से ना वो यूज़र उसको देखना चाहे, पढ़ना चाहे, उसको यूज़ करना चाहे। नेक्स्ट हमारे पास जो की प्रिंसिपल है वो है फ्लेक्सिबिलिटी। तो फ्लेक्सिबिलिटी में मैंने ये एक वीडियो यूज़ की है, ये आप देख रहे होगे कि फ्लेक्सिबिलिटी क्या है कि आपके यूज़र को ना बहुत आसानी देनी चाहिए हमें कि जो है ना वो उसको बहुत ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़े। जैसे इस वेबसाइट में आप देख रहे हो कि यहाँ पर यूज़र ने कुछ भी टाइप किया और टाइप करने के बाद वो अभी प्रोडक्ट पे गया नहीं, ये एजेक्स फॉर्म मैंने लगाया हुआ है इस वेबसाइट में, तो जो है वो एजेक्स की फंक्शनैलिटी क्या कर रही है, वो प्रोडक्ट उठा के यहाँ पे आपके जो है ना ब्राउज़र में ही मतलब सर्च में ही दिखा देती है। सही, आप कैटेगरीज में जाते हो, वहाँ पे आपको कैटेगरी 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 के अंदर के अंदर कैटेगरी, कुछ वेबसाइट ऐसी होती हैं जिसमें कैटेगरी के अंदर ही पिक्चर्स नज़र आ जाती हैं, बट वो सारी प्रोडक्ट्स की नहीं होती, ऑब्वियसली एक ही प्रोडक्ट की लगा सकते हैं। बट अगर आप इस वेबसाइट में देखो तो सर्च में मैंने जो है वो कुछ भी अगर सर्च करेगा उस टर्म से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट हमारे पास होगी वो यहाँ पर सामने आ जाएगी। तो ये एक नीच पे बेस करती हुई वेबसाइट बनी हुई है, तो इसमें प्रोडक्ट्स जो है वो हम आसानी से दिखा सकते हैं। तो ये आपकी यूज़र की फ्लेक्सिबिलिटी कि आप अब उसको उन प्रोडक्ट्स पे जाना नहीं है, वो यहीं पे अगर देख सकता है तो डायरेक्ट वो उसको हम प्रोडक्ट पे, इससे मैंने क्या किया, मैंने यूज़र का एक क्लिक कम कर दिया। वो सर्च करता, लिखता, कढ़ाई लिखता, कढ़ाई पे जाता, सर्च करता, सारी लिस्ट उसके सामने आती, फिर वो उसको चूज़ करता। मैंने उसका ये वाला क्लिक एक माइनस करवा दिया सिर्फ इस एक आ, सर्च को थोड़ा एडवांस करके कि वो इस सर्च में ही ढूंढ ले कि पांच प्रोडक्ट्स आ रही हैं, चार प्रोडक्ट्स आ रही हैं, तो इनमें से कौन सी वाली मुझे चाहिए, उस पर ही क्लिक करे और वो डायरेक्ट उस प्रोडक्ट के सिंगल प्रोडक्ट पेज जो होता है उस पर चला जाए और वहाँ से वो उसको डिटेल्स देख के और उसको खरीद सकता है। सो ये आपके यूज़र के लिए फ्लेक्सिबिलिटी होती है, आप अपने यूज़र को आसानी देते हो। और लास्ट हमारे पास यहाँ पर जो प्रिंसिपल है, की प्रिंसिपल है, वो है Accessibility. Accessibility में क्या है कि आपके पास ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं Accessibility में, कि जैसे एक मैंने आपको पहले बताई कि आपकी जो वेबसाइट है ना वो टैब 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 या कॉपी पेस्ट या स्पेस बार इससे चलनी चाहिए, यानी एक्सेसिबल होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने बहुत ही कोई शशके उसमें डाल दिए कि भाई नीचे साइड में हमने बटन लगाया वहीं से चलेगी या ऊपर बटन लगा उसी से चलेगी। आपको जो जैसे नॉर्मल वेबसाइट चलती है वैसे ही चलनी चाहिए, माउस के स्क्रोल से, कीबोर्ड से, ये चीज़ें भी आपकी Accessibility में आती हैं। प्लस यहाँ पर मैंने ये जो स्लाइड आपके सामने डाली हुई है ये क्या है, कलर कॉन्ट्रास्ट। कलर कॉन्ट्रास्ट क्या चीज़ होती है कि आपके जो कॉन्ट्रास्ट है ना कलर के, कॉन्ट्रास्ट का मतलब होता है एक चीज़ दूसरी चीज़ से अलग नज़र आती है तो वो कॉन्ट्रास्ट बढ़ा देती है, और अगर एक चीज़ दूसरी चीज़ से, से के साथ मर्ज हो रही है तो इसका मतलब वो लो कॉन्ट्रास्ट। अब यहाँ पर ना कलर बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं हमारी लाइफ में भी और वैसे भी, सही। तो ये बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पे आप कलर कॉन्ट्रास्ट चेकर जैसे एक वेबसाइट है, वहाँ से मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। तो यहाँ पर क्या है कि आप उनको दो कलर्स बता सकते हो और ये आपको कॉन्ट्रास्ट लेवल बताएंगे कि वेरी गुड है या स्मॉल टेक्स्ट है या लार्ज टेक्स्ट है। तो यहाँ पर जो है ना वो आप Accessibility देख सकते हो कि देखने वाले को ना कैसे नजर आएगी, क्योंकि ना देखिए एक बहुत मशहूर सी बात है, जैसे आपका जो डब्ल्यू एच ओ होता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, वो क्लेम करता है कि आपके दुनिया में जो 285 मिलियन लोग हैं उनको सही, वो सही से देख नहीं सकते। मतलब वो देख तो सकते हैं लेकिन उनके ना नज़र में बहुत सारे मसले होते हैं, किसी की नज़र कम है, किसी की नज़र ज़्यादा है। इसके अलावा और बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं देखने वालों में, किसी को थोड़ा ऊपर का नज़र नहीं आ रहा होता, नीचे का नज़र नहीं आ रहा होता, सामने का बिल्कुल नहीं देख पाते। या आप में आप ऐसे भी एक, एक जो है वो बात है, ऐसा भी होता है। और कलर्स इसलिए भी ज़रूरी हैं कि आपके पास जो है ना हर बीसवां बंदा जो होता है, हर बीसवां मर्द जो होता है, आदमी जो होता है, वो कलर ब्लाइंड होता है। कहीं कहीं आप बीसवां बंदा पढ़ोगे, यानी जो आपका समझ लें, यानी सामने आपके बीस लोग खड़े हैं तो उनमें से एक बंदा या दो बंदे जो है ना, दो मर्द, मर्दों की बात कर रहा हूँ, फीमेल्स में जो कलर ब्लाइंडनेस है वो कम होती है। उसके बहुत सारे साइंटिफिक रीज़न है, वो मैं यहाँ पे नहीं बता रहा आपको। तो यहाँ पर यह है कि अब जो है वो मतलब इतने सारे लोग जो है आपके कलर ब्लाइंड है। कलर ब्लाइंड वो है जो आपके ना कलर्स में डिफरेंस नहीं क्रिएट कर पाते। तो ये जो वेबसाइट्स आपके पास सामने होती है कलर कॉन्ट्रास्ट चेकर, अगर आपने कॉन्ट्रास्ट कम रखा हुआ है ना तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे कि उनको आपने जो बैकग्राउंड पे टेक्स्ट लिखा हुआ वो नज़र ही नहीं आएगा। तो इसलिए आपका कॉन्ट्रास्ट हमेशा ज़्यादा होना चाहिए। कॉन्ट्रास्ट चेक करना बहुत ज़रूरी चीज़ होती है। आपको कलर्स ऐसे, कलर पैलेट ऐसे चूज़ करना है कि आपका ना कलर्स जो है वो प्रोमिनेंट नज़र आ रहे हो। तो सिर्फ वेबसाइट को चलाना नहीं, उसको देखने के लिए भी जो है आपकी वेबसाइट एक्सेसिबल होनी चाहिए। आपने टेक्स्ट लिखे होंगे लेकिन वो लोगों को नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि सौ में से जो बीस लोग, बीस मर्द जो होते हैं, बीस आदमी जो होते हैं वो कलर ब्लाइंड होते हैं। और औरतों में तकरीबन जो है वो सौ में से तीन या चार जो फीमेल्स होती हैं हमारी, वो कलर ब्लाइंड लाजमी होती हैं। तो ये हमारे कुछ की प्रिंसिपल्स थे जिनसे आप अपना जो UI design है वो बेहतर से बेहतर बना सकते हो। और हर थियोरेटिकल वीडियो की तरह इसमें भी हम ये देखेंगे कि आपके जो फाइनल वर्ड्स हैं, हमारे जो फाइनल थॉट्स हैं इस, इस वीडियो से, वो ये है कि आपकी जो भी वेबसाइट है सिर्फ वो अच्छी नहीं दिखनी चाहिए, वो यूज़र फ्रेंडली भी होनी चाहिए। बस अपनी जब भी आप यूआई बनाएं, वेबसाइट नहीं, आप अपनी स्क्रीन्स भी बना रहे हैं, ऐप भी बना रहे हैं, तो उसमें आपको ये देखना है कि आपके दोनों फीचर्स होने चाहिए, वो आंखों को अच्छी भी लगनी चाहिए, सही, लेकिन सिर्फ एक ही चीज़ ज़रूरी नहीं है कि वो आंखों को अच्छी ही लग रही है बस, यूज़र फ्रेंडली नहीं है, वो यूज़र फ्रेंडली भी होनी चाहिए। तो दोनों चीज़ें आपको ध्यान में रखते हुए अपने यूआई को डिज़ाइन करना है। हमने इस वीडियो में कुछ रूल्स देखे, कुछ प्रिंसिपल्स देखे जो हमारे UI design के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
सो ये थी आज की क्लास, होप आपको पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। और अगर समझ आ गई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन हिट कीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिए और कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप पूछ सकते हो मुझसे, मैं कमेंट पढ़ता हूँ और उसका रिप्लाई भी करता हूँ। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।